हलो स्टुडेंट आज के इस वीडियो में देखेंगे वर्नियर कैलिपर बैस्ट एक्सप्रिमेंट और हमारा जो एम है वो क्या है टू मिजड डायमेंटर ओफ स्मॉल स्टेट और सिलेंडर इसलेंट्री कल बाडी उजिंग वर्नियर कैलिपर तूँ यहाँ पर हम ने यह स्टीर कल बौब लिया इसका हम डायमेंटर करेंगे इस वर्नियर कैलिपर की मदद धब तो apparatus में क्या क्या चाहिए हम लोगों को vernier calipers चाहिए यह रहा हमारे पास में spherical या फिर cylindrical body तो यह रही है हमारे पास और reading lens यह reading lens हमारे बहुत काम आने वाला है observation देखे हम लोग तो observation में सबसे पहले हमको क्या पता होना चाहिए हमको पता होना चाहिए list count of vernier caliper कैसे determine करते हैं the value of one division on main scale यहाँ पे देखिए vernier caliper में दो scale होती है एक तो यह यहाँ पे जो end grade की है पूरी यहाँ पे यह centimeter scale है यह main scale है और अगर आप inch में determine करना चाहते हैं अपनी value को तो यहाँ पे यह inch वाली यह उपर scale है यहाँ पे देख सकते हैं यह लिखा हुआ है inch और यह लिखा हुआ है centimeter दूसरी होती है यह वर्नियर scale जो कि यहाँ पे यह जो इस part में है देख सकते हैं आप लोग यह जो दिख रही है यह वामारी varniयर scale है तो अब देखें यहाँ पे हमारे पास में formula या फिर क्या है the value of one division on main scale यह जो main scale है हमारे पास ने इस पे one division मतलब यह जो दो successive line होती है ना इनके बीच की जो gap होती है उसको बोलते हैं हम लोग one division ठीक है तो one division की value कितनी है 0.1 centimeter या फिर आप उसको millimeter में क्या लिख सकते हैं one millimeter अब denominator में क्या है total number of count करेंगे one two three four five six तो यह total कितने निकलेंगे 10 निकलेंगे तो यह denominator में हमने क्या लिख दिया 10 यहां पर 10 लिख दिया यह centimeter में हम derive कर रहे हैं और यह millimeter में कर रहें बाकि दोनों क्या है same है इसको solve करेंगे तो 0.01 centimeter आ जाएगा list count of vernier caliper और या फिर हम कह सकते है millimeter में 0.1 millimeter तो इस तरीके से हमने list count निकाल लिया दूसरी सबसे important बात जो हमको पता होनी चाहिए वो होनी चाहिए zero error किसी भी instrument जिससे आप measurement करते हैं आपको zero error पता होना चाहिए तो दिखिए किसी भी instrument में या तो zero error नहीं होगी अगर पर बहुत accurately और बहुत precisely उसको design किया गया है तो उसमें zero error नहीं होगी पर अगर होगी तो फिर या तो negative zero error होगी negative zero error या फिर होगी positive zero error ठीक है अभी किसको negative और किसको positive zero error कहेंगे हम लोग तो चलिए देखते हैं सबसे पहले आपको क्या करना है वर्णियर कैलिपर को close कर देखें इंज है पूरा हमने close कर दिया सब्सकरों जोररर यहां , उसके बाद में आपको देखना है यहां का पहला लाइन यह वर्णियर análर कैलिपर जो यहां का पहली осके और यह जो zero कर रहे हैं इसका मतलब कि यहां पर zero error नहीं है मतलब कि इस instrument में zero error कितनी है zero है मतलब आप इससे जो result लेंगे वो आपका actual original result ही आपको मिलेगा पर कई instrument ऐसे होते हैं कि अगर हम लोग उनको close करें तो थोड़े से आगे या फिर हो जाते हैं पीछे इस तरीके से देखें अभी के case में देखें तो देखी यह लाइन आपको थोड़ी सी इधर shift दिख रही है और यह वाली लाइन जो है यहां पर मतलब दोनों coincide नहीं हो रही है तो उस case में यहां पर zero error है और इस error को कहते है positive zero error क्योंकि यह जो है यह कहा होना चाहिए जीरो पर होना चाहिए अब यह इधर है मतलब यह जादा reading हमको देगा और अगर यह वाला zero जो है वर्नियर स्केल का यह इधर आ जाता है मान दो इस line को इधर cross कर लेता है तो वो negative zero error कहलाती है क्योंकि उस case में हमारे पास में जो reading आईगी वो काम आईगी तो इसको भी हम correct करते हैं क्योंकि अभी मान लीजिए कि हमारे इसमें zero error नहीं है जैसा कि मैं आपको instrument को close करके दिखा रहा हूँ तो दोनो लाइने जो है वो एक दूसरे को coincide कर रही है यह align है दोनो लाइने ठीक है तो इस institute में हमारे इस instrument में zero error zero नहीं मान रहा हूँ में मैंने मान लिया कि इसमें zero error है और वो कितनी है 0.03 cm zero error है और वो भी कौन सी है positive पॉजिटिव होगी तो plus लिखोगी आप और negative होगी तो negative लिखोगी मतलब यहाँ पर इस तरीके से इसको अगर आप देखना चाहते हैं zero error कैसे determine करते हैं तो आप मेरा वीडियो है playlist में से देख सकता है तो देखिए सबसे पहले तो आपको क्या जिस इस फेर के लिए आप काम करने हो जिसका diameter measure करना है उसको देख लें यहां पर इसका diameter हम लोग measure करेंगे इस point पे मतलब कि यहां पर हम लोग fix करेंगे हमारा vernier caliper कैसे fix करेंगे इस तरीके से यह ठीक बीच में होना चाहि हैं कि यह जो जहां पर end हो रही है आप वो reading लिख देते हैं जबकि ऐसा नहीं है इसका जो diameter आएगा वो reading कहां से आपको मिलेगी पहली reading यहां से मिलेगी यह जो vernier scale जो होगी जहां पर शुरू हो रही है वहां पर आपको reading मिलेगी तो अभी के case में अगर आप लोग देखे देखेंगे तो देखिए यह टू को टच नहीं किया है तू सेंटिमिटर को वर्नियर scale ने ठीक है दोनों align नहीं है मतलब कि यह 1.9 को cross कर चुका है यह जो line है हमारे यह वाली line यह line देखिए यह जो है यह वाली जो line है मैं scale की इसको बोल रहे है हम लोग 1.9 और 1.9 को इसने cross कर लिया है इस वर्नियर scale की पहली line ने ठीक है तो man scale की reading यह रही है यहाँ पर serial number 1 man scale की reading कितनी लेके आए हम 1.9 और यह भी किसमें लेके आ रहे है हम लोग centimeter में measure कर रहे है आप चाहे पर last में इसको millimeter में कर सकते है अब आपको क्या करना है कि यहाँ पर देखिए यह line को एक line AC आपको ढूना है जो कि ऊपर वाली यह जो यहाँ पर line ने दिख रही है यह वाली जो line है इन से coincide होगी तो वह हमारा होगा number of division in vernier scale और जब भी देखें आप इसको इस perpendicular direction में देखें ठीक है तो आपको reading जो है काफी अच्छे से नजर आएगी तो जैसा कि मैं देख इसमें से आप अगर जड़ा गोर से देखेंगे तो यह जो एट वाला डीविजन ने देखी यह exactly a line है इस line के साथ में ठीक है यह वाला एट यह होगया फिर अगला 9 और यह वाला क्या हो जाएगा 10 हो जाएगा तो हम लोगों के पास में number of division on vernier scale पे क्या मिला है 8 मिला है आ आपको एक line इसके coincide दिखेगी otherwise आप normally देखेंगे तो आपको लगेगा कि सारी line हो जो है वो उपर वाली सभी line हो के coincide है यहाँ पर number of division मैंने कितना ले लिया 0. पॉइंट सुरी number of division कितना है 8 है यह decimal वगेरा नहीं लगाना है अब देखिए वर्नियर scale की reading आपको लिखना है तो आप क्या लेक्या है हो 8 number of division on vernier scale multiply कर दो list count of vernier scale जो कि हमने ओपर determine किया था कितना था 0.01 cm ठीक है यहाँ पर लिख देंगे हम लोग 10 cm तो बार बार हमको सभ लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो हमारी vernier scale की reading कितनी होगी 0.08 इन दोनों को multiply कर लिया तो यह answer आगिया total reading में हमको क्या करना है main scale reading plus vernier scale reading मतलब कि यह main scale reading होगी और यह vernier scale reading होगी इन दोनों को add कर देंगे आप इनका sum निकालेंगे तो वह आ जाएगा 1.98 और यह reading भ पर की मदद से एक spherical या फिर cylindrical जो body था उसका diameter जो है हमने measure कर लिया पर क्योंकि हम लोगों को अभी और भी diameter measure करना है आप चाहें तो यहां पर 2, 3, 4, 5 times ज्यादा accuracy के लिए अभी आपने इसको इस तरीके से fix किया था अब आप इसकी direction जो है वो change कर दें अभी इसकी perpendicular direction में इ इसको fix कर देते हैं अब अगर हम लोग reading देखें तो देखिए फिर से 1.9 को cross कर रही है हमारी वर्नियर scale ठीक है ना reading यहां से नहीं आएगी कहां से आएगी वर्नियर scale की जो पहली line होगी वो किस line को cross कर लिए main scale की वो हमारी reading होगी तो यहां पर फिर से कितना आएगा 1.9 ज चलिए अब फिर से यहां पर वर्नियर scale की एक line ऐसे देखते हैं जो in main scale की line से align हो रही है और perpendicularly अगर हम लोग देखें तो फिर से यह देखें यह 8th नहीं इस बार यह जो 9th line है यह exactly align दिख रही है हम लोगों को तो यह number of division कितना हो गया 9 यहां पर फिर से उसी तरीक से 9 multiply 0. 0.01 is equals to simplify करेंगे तो 0.09 आ जाएगा और यहां पर reading आ जाएगी 0.1.99 main scale प्लस वर्नियर scale को add कर दिया तो हमारे पास में total reading आ गई ठीक है इस तरीके से हम अगली बार फिर से चाहें तो क्योंकि spherical body आप किसी भी तरीके से घुमा के और अलग-अलग reading ले सकते हैं क्योंकि इस कि यह 2 के भी align में नहीं है ना इसलिए 2 cm आप इसको बोल नहीं सकते 1.9 और अब फिर से अगर आप देखोगे तो यह 9th line जो है यही exactly align हो रही है इसके तो उस case में यहां पर 9 आ गया यहां पर भी 9 times इसके list count से multiply कर दो is equals to कितना हो जाएगा 0.09 और यहां पर आ जाएगा 1.99 इस तरीके से आप कई सारी reading ले सकते हैं आपने क्योंकि multiple reading ली है तो आपको mean diameter निकालना पड़ेगा मतलब कितनी reading ली है आपने 3 reading 1.98 प्लस 1.99 प्लस 1.99 डिनॉमिनेटर में आ जाएगा कितने 1,2,3 तो 3 से divide कर दे अगर 4 reading या 5 reading ली है तो यहां पर 4 या 5 times आपको लिखना ह यह mean निकालना है, average निकालना है इसका जो average आएगा वो यहां पर आप note कर लें यह हमारी जो value है क्या हो जाएगी observed diameter ठीक है अभी क्योंकि हमने यह माना था कि अगर किसी instrument में zero error हो positive या negative तो उसको correct करना पड़ता है हमको अभी क्योंकि हमारे इस instrument में zero error नहीं है मतलब यहां जो answer आएगा वही mean diameter हो जाएगा इस spherical body का पर अगर मान लीजिए zero error है तो उस case में क्या करेंगे उसको कैसे correct करेंगे तो वो चलिए देखते है अभी average value निकाली है तो वो आई है हमारे पास 1.99 cm यह हमारा हो गया observed value 1.99 cm अब बॉब का अगर हम लोग real diameter निकाले तो वो कितना होगा observed diameter कितना लेका है 1.99 और minus zero error with sign तो zero error हमने क्या मानी थी कि हमारे instrument में 0.03 है और यहां पे positive error थी इसलिए प्लस लगाना है अगर negative zero error हो तो क्या लगाना है negative sign यहां पर place करना पड़ेगा नेगटिव होगा तो negative negative क्या हो जाता positive हो जाता अभी यहां पे negative positive क्या हो जाएग negative 0.03 1.99 तो यह हो जाएगा यहां पर 1.9 और 6 और क्योंकि यह पूरा calculation हमने किसमें किया है centimeter में तो आ जाएगा centimeter देखिए अगर positive error हो यह negative error होती तो क्या होता 1.99 minus negative sign भी लिखना है आपको zero error का 0.03 यह हो जाता 1.99 minus minus plus हो जाता 0.03 हो जाता और यह हो जाएगा 2.02 इस तरीके से यह हमारी value आती है centimeter तो अगर हम लोग result देखें यह observation से हमारे पास में आ गया calculation से diameter of given sphere और cylinder is कितना आ गया 1.96 centimeter अगर यह जो है positive error है और यह अगर माम लीजी यह negative 0 error है तो answer आता 2.02 centimeter ठीक है precaution क्या रखना है आपको 0 error should be taken carefully इसकी जो 0 error है वो आपको सबसे पहले measure करना है तभी आपकी value जो है answer जो है वो सही आएगा और क्या precaution है reading must be taken perpendicular direction मतलब आप जब यहां से reading ले रहे हो तो आपको इस direction से देखें तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारी चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें यही आपकी तरफ से हमारे लिए एक gift होगा धन्यवाद